आज जो है जस्मानक का नया गाने का थोड़ा बहुत मैं रिवीव रियाक्शन तो नहीं देता थोड़ा बहुत बात करते हैं गाने के बारे में क्या कमी है क्या अच्छी बाते हैं जस्मानक का नया गाना पे फ़र्ष्ट मेजिक मिक्स वाइस की बात करें तो भाई जो जस्मान की वाइस उस गाने में कुछ अलगी टाइप का है एंड म्यूजिक भी बेसिकली सबको अच्छी लगी होगी बट लोग जस्मान के बीट पे थोड़े बहुत सवाल उठा रहे हैं कुछ जर्नल बाते भी करें तो बेसिकली देखा जाये तो जस्मान का ये गाना दो दिन में अभी तक यूटूब पर ट्रेंड नहीं किया है और आपको बता दे भाई जस्मान का पिछला वाला गाना लव एंड लाइस भी यूटूब पर ट्रेंड नहीं किया था बेसिकली देखा जाय तो ये एक जस्मानक के लिए struggle हो सकता है कि भई जस्मानक को फिर से मेनद करना पड़ रहा है YouTube पर trend करने के लिए basically देखा जाय तो जस्मानक कोई छोटा मोटा सिंगर तो नहीं है इन्होंने इंडिया में सबसे बड़ा गाना दिया है तो बेसिकली जस्माना छोटे तो नहीं है बट हाँ अभी श्ट्रगल करना पड़ रहा है यूटूब ट्रेंडिंग को लेकर जो बेसिकली आपको क्या लगते है क्या इस बार जस्माना का यह वाला गाना फिर से ट्रेंड करेगा या फिर लाव एंड लाइस की तरह नहीं कर पाएगा कमेंड कर देना बेसिकली गाना बहुत ही बहुत ही जद अमेजिंग है जो लोग ये गाना सुन रहे हैं उनको तो बहुत ही अच्छा लग रहा है बेसिकली जो पहले वाले जस्मानक को मिस करते थे वो बोलते थे कि बही ओल्ड जस्मानक की बेश्ट तो जस्मानक ने बहुत ही अच्छा ट्राई किया है जहां पर उन्होंने Older Vibe लाने की कोशिस किया है जहां तक देखा जाये तो Just Manak का ये गाना जो है Older Vibe देता है बेसिकली Just Manak जो ठाड only on Punjabi language यूज़ करते थे उसी टाइप का language Just Manak ने अपने नए ट्रैक में यूज़ किया है बेसिकली देखा जाये तो Just Manak की Older ऐसा आप बोल सकते है Just Manak Older वाली वाइब देने की ट्रै में है अपने फैंस को प्रस्नल बात ये करें तो भाई ये गाना Just Manak का मेरे को प्रस्नली बहुत ही पसंद आया जहां तक मैंने सुना है कि भाई ये गाने को मैंने 50 बार से जादा बार सुन चुका हूं वन डे पर इसका stories स्टेटस मेरे पर डला ही रहता है आपने देखा होगा बेसिकली आपको कैसा लगा ये गाना comment कर देना मेरेको तो सारे के सारे जस्माने के गाने ही पसंद है